भाई सारे भाइयों को मैं निशु वालिया सहारनपुर से Walia Dog Kennel की तरफ से दिखा रहा हूँ आपको मार्केट में एक जो बड़ी अफवाह है Husky के बारे में, wolly coat wolly coat. मैं अफवाह इसलिए कह रहा हूँ उसे भाई, रियल में wolly coat ना या तो साउथ में है और हमारे यहाँ तो कुछ सिलेक्टेड लोगों पे है भाई। लिख हर कोई रहा है जिसके पास Husky की एक फीमेल है, दो फीमेल है, पांच फीमेल है, मुझे नहीं पता भाई किसी पे क्या है, पर मुझे इतना पता है wolly coat का सिंगल डॉग है सहारनपुर के अंदर जिले में मेरे पास जो स्टड डॉग है। दूसरी बात आपको दिखाता हूँ wolly coat होता क्या है बच्चा, मुझे नहीं पता वो लोग क्या डाल रहे हैं क्या बेच रहे हैं यार। पता क्या हो रहा है, जितने भी कस्टमर आ रहे हैं या जितनी भी फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम जहाँ पे भी पोस्ट डल रही है वो सब लिख देते हैं wolly coat 15,000 में 20,000। भाई नहीं आ सकता, क्योंकि जिस ब्रीडर के पास wolly coat प्रोड्यूस हुआ है ना, जिसने मेहनत करी है, वो जानता है अपनी चीज़ की कीमत, तो वो नहीं मांगेगा 30-40 हज़ार रुपये से कम wolly coat के। आप अगर सर्च कर रहे हो ना 15,000 में wolly coat, भाई हमें नहीं पता, हम नहीं कहते कोई अगर दे दे। अगर आप मेरे पास भी रियल wolly coat के लिए इंक्वायरी करना चाहते हो ना भाई, अच्छा बजट रखना, तभी मैं आपको डॉग दे पाऊंगा। स्टैंडर्ड कोट में आपको मैं दे दूंगा 20,000 में भी मेल, पर अगर wolly coat आप सर्च कर रहे हो तो भाई फिर तो आपको बजट अपना बढ़ाना पड़ेगा, अच्छी चीज़ आपको नहीं दे सकता। पहले भी मैंने कहा था किसी भी आप डॉग जब भी सर्च करो Husky का तो कोशिश करो उसके पेरेंट्स वहीं पे हो, या फिर पेरेंट्स अगर वहाँ पे नहीं है तो कम से कम उसकी ब्रीडिंग का लो, कम से कम मदर तो लाइव देख लो या फादर लाइव देख लो। अगर पॉसिबिलिटी कहीं पे हो तो दोनों ही पेरेंट्स देख के आओ लाइव। बहुत बार क्या होता है कि फादर कहीं और होता है, फीमेल ब्रीडर भाई अपने मेट कराते हैं दूर दूर जाके, तो मेल नहीं होता, तो उसकी कंडीशन में आप ये कर सकते हो कि मेटिंग वीडियो देख सकते हो। मेटिंग वीडियो नहीं देख पा रहे हो तो लाइव वीडियो कॉल कर पे रिक्वेस्ट कर लो, भाई देख लोगे आप डॉग। और दूसरी चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो बच्चा है भाई ये wolly coat है मेरे अकॉर्डिंग, मेरे पास स्टैंड भाई। अब आपको दिखाता हूँ मैं इसका कोट। अब आप देखो क्लोज से ये बच्चा कोट में कैसा है। अब पता नहीं भाई इतना वीडियो में तो मुझे पता नहीं आएगा नहीं आएगा, पर फिर भी मैं एक चीज़ बहुत प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। आप मेरी फिंगर्स देख लो, ठीक है, ये बच्चे में फिंगर्स जो हैं दिख रही होंगी आपको कि किस टाइप का कोट है। ये टेल से लेके ना हर जगह उतना ही कोट होगा, चाहे वो नेक पे हो, चाहे वो फ्रंट में हो, या कहीं पे भी हो। अब मैं आपको ये बच्चा दिखा रहा हूँ भाई, ये wolly coat है। अब अगर आप मुझे कहो ये 10,000 में दे दो या 15,000 में दे दो, भाई ये ना मैं क्या कोई भी नहीं दे पाएगा आपको। अच्छे डॉग के लिए अच्छा बजट करना पड़ेगा। wolly coat महंगा होने का रीज़न तो भाई मुझे नहीं पता क्या है, पर क्या चीज़ होती है कि भाई सिल्वर और गोल्ड में जो अंतर है ना वही है अंतर बस। सबको पता है कि wolly coat का मतलब एक सुंदर डॉग बड़ा होके बनेगा, इसी वजह से लोग महंगा बेचते हैं। ये भी मेरे पास लास्ट ही मेल पपी बचा है, इसमें भी 5 बच्चे थे, यहीं सहारनपुरी हमारे पास हुए थे अपना, ठीक है। इसमें मेरा जो डॉग है वो फादर था, मदर किसी और के पास थी। ये बच्चा मैंने वहाँ से ही परचेज़ करा अपना, वो भाई से अपना। तो अब मैं ये कहता हूँ भाई, अगर आप इस बच्चे को परचेज़ भी ऐसा बच्चा चाहते हो ना परचेज़ करना, पहली बात आपको अच्छा बजट करना पड़ेगा।
और बजट के साथ साथ भाई आपको देखो wolly coat की ना केयर भी बढ़ जाती है स्टैंडर्ड कोट के मुकाबले। इसकी कोम, ग्रूमिंग, थोड़ी सी मेंटेनेंस ज़्यादा है। तो अगर आपके पास समय है, एनवायरनमेंट है, तभी आप ये कोशिश करना कि wolly coat को परचेज़ करो। थोड़ी सी देखो फर ज़्यादा होगा तो गर्मी लगेगी, नॉर्मल सी बात है, ज़्यादा लगेगी दूसरे स्टैंडर्ड कोट के मुकाबले। और wolly coat भाई एक बार क्लोज से देख लो, blue eyes आपको चेक करा देता हूँ, दोनों blue eyes हैं बच्चे की, प्रॉपर आपको blue eyes दिखेंगी वीडियो में ही। और कोट आप देख ही रहे हो भाई, कोट देख लो भाई, wolly coat कैसा होता है। ये भालू सा जो दिख रहा है यही बनेगा भाई, इसे wolly coat कहते हैं। ये जैसे जैसे ग्रोथ करेगा, जैसे जैसे एज बढ़ेगी, वैसे वैसे इसकी हेयर की लंबाई भी बढ़ती रहेगी, बाल भी लंबे होते रहेंगे समय के साथ, लॉन्ग हेयर हो जाएगा ये हमेशा। तो मैं क्या बताऊं भाई। और देखो दूसरी चीज़, आप अच्छा डॉग जब परचेज करते हो ना तो कम से कम ये भी करो कि उसे अच्छा मेंटेन भी चाहिए। सिर्फ ये नहीं हो सकता कि आपको कोई ब्रीडर अच्छा डॉग दे दे, उसे जितना अच्छा आप डॉग परचेज कर रहे हो ना उतनी अच्छी डाइट के लिए भी प्रायोरिटी पे रखो। अच्छे डॉग के लिए अच्छी एनवायरनमेंट भी देनी पड़ेगी। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इसका फादर दिखाता हूँ, वो भी मेरे पास है। उम्मीद है कल या परसों में उसकी वीडियो आपको ऐड कर दूंगा, इसका फादर भी देख लेना आप।